हेलो गाइज, मैं हूं विनाश और आज मैं फिर से एक बार स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल SketchUp Hindi पे। आज की वीडियो में हम क्या करने वाले हैं कि हम बनाने वाले हैं clear glass सिर्फ इस विंडो के लिए एंड एक लुकिंग mirror, ठीक है। तो ये जितने भी ब्लॉक्स हैं मैंने वॉल डेकोर करने के लिए इस तरीके के पूरी वॉल पे mirror लगाने का सोचा है, ठीक है। तो चलिए जल्दी से इसे शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैं क्या कर रहा हूँ, सबसे पहले अपना एसेट मैनेजर ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। तो मैंने ये एसेट मैनेजर ओपन किया एंड यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक मटेरियल बनाएंगे जिसका नाम हम रखेंगे रीनेम करके विंडो ग्लास, ठीक है, एंटर, ठीक है। अब इसके बाद इसे एडिट कर सकते हैं। ये हमारा जो मटेरियल है उसका प्रीव्यू दिखेगा एक तरीके से। सबसे पहले तो इस पर पूरा राइट क्लिक करना है, ट्रिपल क्लिक, एंड उसके बाद अप्लाई सिलेक्शन करना है। तो जो भी आपका मटेरियल है वो यहाँ सेलेक्ट हो जाएगा, ठीक है। एंड उसके साथ साथ हम क्या कर रहे हैं कि प्रीव्यू देखने के लिए मैं रेंडर भी करूँगा, ठीक है। तो सबसे पहले अभी रेंडर करते हैं, हमें आइडिया लगेगा कि क्या चीज़ दिख रही है हमें, ठीक है। तो जैसे कि आप देख रहे हैं कि ये कलर जो है बिल्कुल ब्लैक है, ठीक है, लाइट्स आर पार नहीं हो रही है। तो इसे हम चेंजेस करेंगे। अब सबसे पहले आप क्या कर सकते हैं कि आप इसके कलर दे सकते हैं, जो भी आपको कलर चाहिए उस तरीके का, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप किसी भी कलर में दे सकते हैं। जैसे मुझे वाइट रखना है तो मैं वाइट भी रख सकता हूँ, अगर ब्लैक रखना है तो ब्लैक भी रख सकता हूँ, ठीक है। तो फिलहाल के लिए मैं क्या कर रहा हूँ, ब्लैक ही रखते हैं। रिफ्रैक्शन में आते हैं, रिफ्रैक्शन जो कलर है वो पूरी तरीके से वाइट होना चाहिए। तो पूरा वाइट करने पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे रिफ्रैक्शन आएगा, ठीक है। उसके बाद इसे बंद कर दिया, डिफ्यूज़र को बंद कर दिया। अब आते हैं रिफ्रैक्शन पे। रिफ्रैक्शन कलर जो है वो पूरा वाइट करना है। तो इससे आप देख सकते हैं कि यहाँ का मटेरियल भी एडिट हो चुका है, ठीक है। और यहाँ भी आपको दिख रहा है कि चीज़ें अब आर पार दिखने लगी हैं, ठीक है। साथ के साथ अभी जैसे कि डोम लाइट में मैं क्या कर रहा हूँ, एडिट में जाके डोम लाइट को जो ऑप्शन में शेडो मैंने बंद कर रखा है, इनविजिबल कर रखा है अपने डोम लाइट को, इसे ऑन कर दे रहा हूँ जिससे कि बैकग्राउंड दिखेगा, ठीक है। आपको आइडिया लगेगा कि विंडो के बाहर कुछ दिख रहा है। तो इसे शुरू करते हैं रेंडर एक बार फिर से, इसे स्टॉप कर देते हैं और दोबारा रेंडर करते हैं। तो अब देखिए ग्लास तो बन गया, साथ के साथ आपको जो विंडो के बाहर है जो भी चीज़ें हैं वो दिखाई दे रही है एक्चुअल में, ठीक है। तो डोम लाइट का ये टेक्सचर है जो कि आपको दिख रहा है। तो हमने ग्लास बनाना तो सीख लिया, नॉर्मल विंडो ग्लास जो हमने अभी बनाया, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, अब हमें बनाना है लुकिंग mirror. तो उसके लिए हम फिर से एक नया जनरेट करते हैं। मैं जब तक के लिए इसे रोक देता हूँ, राइट क्लिक करके, ठीक है, इस पर material and click material and generic, एक और मटेरियल हम नया क्रिएट कर रहे हैं, इसे भी रीनेम कर रहा हूँ और इसे mirror नाम दे रहा हूँ, ठीक है। ठीक है, तो अब इस mirror को हम एडिट करेंगे। फ़िलहाल के लिए मैं इसे हटा दे रहा हूँ यहाँ से, और ये देखिए, ठीक है। तो ये जितने भी हैं इन्हें सबको मैंने कंपोनेंट बना रखा था ताकि मुझे आसानी हो। तो ये मैंने सेलेक्ट कर लिया सबको और यहाँ से राइट क्लिक करके अप्लाई सिलेक्शन करता हूँ, ठीक है। तो अप्लाई सिलेक्शन करने के बाद क्या हो गया, अब ये इस मटेरियल में कन्वर्ट हो चुका है। सिंपल, इसका भी कलर आपको ब्लैक करना है तो ब्लैक कर लीजिए, वाइट करना है तो वाइट कर सकते हैं, ठीक है। जो रिफ्रैक्शन कलर है वो प्रॉपर वाइट रहेगा। एंड उसके बाद सिर्फ आपको इसे बंद करना है, ठीक है। तो इसे जैसे ही बंद कीजिएगा आप देख सकते हैं कि ये प्रॉपर mirror की तरह वर्क कर रहा है, ठीक है। तो अब हम क्या कर रहे हैं कि रेंडर करेंगे एक बार फिर से। तो आप देख सकते हैं सेम ये पूरी तरीके से लुकिंग mirror का काम कर रहा है। जो ऊपर की सीलिंग है वो भी इसमें दिख रही है, ठीक है। एंड जो उसके सामने की दीवार पे जो कुछ भी है, साइड में जो एजेस पे जितने भी थे उस एजेस में यहाँ विंडो की लुकिंग भी आ रही है, ठीक है। अगर आपको लग रहा है कि ये थोड़ा सा अजीब लग रहा है क्योंकि मैंने इसमें शेप क्रिएट किया था, तो उसकी जगह आप क्या कर सकते हैं, इसे प्लेन भी कर सकते हैं, ठीक है। तो इसके लिए मैं क्या कर रहा हूँ, बाहर मैं एक, एक दोबारा mirror बना ले रहा हूँ, एक फुट कॉमा एक फुट, ये मेरा साइज़ था, मैं यहाँ पे क्रिएट कर ले रहा हूँ, ठीक है। एक फुट कॉमा एक फुट एंटर, ठीक है। और ये हो गया पॉइंट टू फाइव इंचेस, ठीक है। ये शेप तो क्रिएट हो चुका है। अब मुझे क्या करना है, सबसे पहले तो अप्लाई कर देते हैं इस मटेरियल को यहाँ पे, क्योंकि अभी मैं देखूँ तो अभी यहाँ पे कुछ भी नहीं आ रहा, ये सॉलिड कंपोनेंट है, सिर्फ सॉलिड, ठीक है। तो ये देखिए ये कंपोनेंट बन चुका है एंड ये भी कंपोनेंट है, ठीक है, इसके अंदर जो भी है। तो इसे मैं कट करके सबसे पहले तो इनके बीच में ले आता हूँ, कंट्रोल वी। एंड अभी क्या करना है, एक तो जो है हमें सबसे पहले mirror यहाँ पे सेलेक्ट करना है, ठीक है। मैं पूरे का पूरा mirror इस पर अप्लाई कर दे रहा हूँ, ठीक है। और जो ये सारे हैं, अब क्या करना है कि सारे कंपोनेंट को हम दोबारा से रीचेंज तो नहीं कर सकते, उसके लिए मैं यूज़ करता हूँ जे एच एस पावर का। एंड उसके बाद जो ये है इसे आप क्या कर सकते हैं, जैसे इसे सेलेक्ट किया कॉमन, और जिसे भी जैसे भी रिप्लेस करना है उसे आप रिप्लेस कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले मैं इसे सही एंगल पे फिट कर देता हूँ, इसका एक्सिस चेंज करते हैं, ये देखिए, तो इसका एक्सिस ऐसे रहेगा एंड ऐसे, ठीक है। तो जो भी एक्सिस रहेगा वो उसी एक्सिस के मुताबिक भी चेंज हो जाता है, इसलिए आपको थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा। देख सकते हैं जैस जिस पे भी मैं क्लिक करूँगा वो सब सेम उसमें कन्वर्ट हो जाएंगे कंपोनेंट में, ठीक है। मैंने सबको सेलेक्ट किया एंड सेम, ठीक है। तो इससे एक तो हमें थोड़ी सी आसानी मिल जाती है, लेकिन सेम ये सिर्फ कंपोनेंट के साथ ही काम करेगा, तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। मैं इसे यहाँ से हटा देता हूँ। अब आते हैं अपने सीन पे, ठीक है। तो अब इसका काम हो चुका है तो मैंने हटा दिया है। अब हम एक फाइनल रेंडर करेंगे जिसमें हमारा mirror और clear glass दोनों दिखेगा। सीम यहाँ पे mirror काम नहीं कर रहा है, मैं इसे फिर से एक बार चेक कर लेता हूँ, ठीक है। ये देखिए ये डिफ़ॉल्ट में गया हुआ है, या फिर सबको सेलेक्ट करके एंड यहाँ पे हमें डालना है mirror. आप यहाँ या vray किस, किस किसी भी जगह से आप इसे ढूंढ सकते हैं। जैसे ये mirror है, डायरेक्ट मैं इसी को अप्लाई सिलेक्शन करूँगा, ठीक है, तो ये हो जाएगा। अगर मैं चेक करूँ तो ये मटेरियल mirror ही है, ठीक है। तो एक बार फिर से रेंडर करते हैं, रेंडर, एंड अब आप देख सकते हैं कि जो सामने की दीवार पे जितना भी कुछ बना हुआ है वो सारी चीज़ें यहाँ पे शो कर रहा है, ठीक है। तो आज की वीडियो में हमने क्या किया है, हमने दोनों चीज़ें बनाई हैं, looking mirror and clear glass. तो I hope कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और आपको mirror और ग्लास बनाना भी आया होगा। तो अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड कमेंट में अपनी राय ज़रूर दें। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।